क्वालकॉम की तरफ से आने वाले दो प्रोसेसर Snapdragon 4 gen 2 और स्नैपड्रैगन छः सौ पंचानवे, इन दोनों प्रोसेसर में कौन सा प्रोसेसर सबसे बेस्ट है, क्योंकि ये पंद्रह हज़ार के आसपास के रेंज के मोबाइल में देखने को मिलेगा। तो चलिए देख लेते हैं। चार जेन टू चार नैनो टेक्नोलॉजी पे बना हुआ चिपसेट है, वहीं छः सौ पंचानवे छः नैनो टेक्नोलॉजी पे बना हुआ चिपसेट है। दोनों में आठ कोर मिल जाता है। चार जेन टू में कोर की बात करें, दो कोर कोर्टेक्स ए अठहत्तर, इसकी अधिकतम clock speed two point two gigahertz है। वहीं बचे छः को कोर्टेक्स ए पचपन, इसकी अधिकतम क्लॉक स्पीड टू गीगाहर्ट्ज़ है। वहीं छः सौ पंचानवे की बात करें, दो कोर कोर्टेक्स ए अठहत्तर, इसकी अधिकतम clock speed two point two gigahertz है। बचे छः को कोर्टेक्स ए पचपन, इसकी अधिकतम clock speed two point seven gigahertz है। जीपीयू की बात करें तो फोर जेन टू में एडिनो छः सौ तेरह दिया गया है, छः सौ पंचानवे में एडिनो छः सौ उन्नीस दिया गया है। डिस्प्ले सपोर्टेड की बात करें तो दोनों चिपसेट में फुल एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला एक सौ बीस हर्ट्ज तक सपोर्ट कर सकता है और एच डी प्लस रेजोल्यूशन वाला एक सौ बीस हर्ट्ज तक सपोर्ट कर सकता है। कैमरा सपोर्टेड की बात करें तो दोनों में एक सौ आठ मेगापिक्सल तक सपोर्ट कर सकता है। वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो दोनों में ten eighty P sixty F P S पर अधिकतम वीडियो रिकॉर्डिंग किया जा सकता है। रैम टाइप की बात करें तो चार जेन टू में L P R five support कर सकता है, वहीं छः सौ पंचानवे में L P R four X ही सपोर्ट कर सकता है। स्टोरेज टाइप की बात करें तो चार जेन टू में U F S three point one दिया गया है और छः सौ पंचानवे में U F S two point two मिल जाता है। डाउनलोड स्पीड की बात करें तो दोनों चिपसेट में two point two G B per second तक डाउनलोड स्पीड मिल सकता है फाइव जी नेटवर्क पर। वहीं अपलोड स्पीड की बात करें तो चार जेन टू में नौ सौ एम बी पर सेकेंड तक मिल सकता है, छः सौ पंचानवे में one point five G B per second तक मिल सकता है। वाईफाई वर्जन की बात करें तो दोनों में वाईफाई फाइव तक सपोर्ट कर सकता है और ब्लूटूथ वर्जन की बात करें तो फोर जेन टू में ब्लूटूथ फाइव पॉइंट वन मिलता है और छः सौ पंचानवे में ब्लूटूथ वर्जन फाइव पॉइंट टू मिलता है। आप डिसाइड कर सकते हैं कि कौन सा प्रोसेसर बेस्ट है।